हाथरस जिले में आगरा अलीगढ़ नेशनल हाईवे तिरानवे पर हुए भीषण सड़क हादसे में छह कांवड़ियों की मौत हो गई। चश्मदीदों के मुताबिक कांवड़ियों को तेज रफ्तार डंपर ने कुचल दिया, जिससे मौके पर ही छह कांवड़ियों की मौत हो गई और कुछ कांवड़िए घायल हो गए। सभी मृतक और घायल कांवड़ लेकर हरिद्वार से मध्य प्रदेश के ग्वालियर जा रहे थे। मृतक कांवड़िए ग्वालियर के उटीला थाना इलाके के बांगीपुरा गांव के रहने वाले थे। हादसे में एक घायल को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना शुक्रवार देर रात सवा दो बजे की बताई जा रही है। मौके पर मौजूद एक कांवड़िए ने बताया कि हम एक ढाबे पर खाना खा रहे थे, तभी ड्राइवर ने डंपर चढ़ा दिया। हादसा हाथरस में कोतवाली सादाबाद बढ़ार चौराहे पर हुआ।
सर मेरा नाम प्रवेश है, मेरे पिताजी का नाम गिरीश चंद है। मैं ततारपुर का रहने वाला हूँ, थाना नसीब पड़ता है मेरा। मैं ठाकुर ट्रांसपोर्ट कंपनी की गाड़ी चलाता हूँ। मैं ग्वालियर से लोड करके सिकंदरा खाली करके लौट रहा था। सादाबाद पीछे एक गाड़ी आई, ओवरटेक करके मेरे में टक्कर मारी। उसके बाद सर मेरा ये हादसा हो गया मेरे पर।
बांगी खुर्द ग्वालियर।
वाले की। तो कहाँ कैसे घटना हुई है?
सर हरिद्वार के लिए, हरिद्वार से ग्वालियर से हरिद्वार से कांवड़ भरने के लिए आए थे सर।
तो हादसा कैसे हुआ है?
हादसा हुआ था रास्ते में, आगे कांवड़ चल रही थी, पीछे से डंपर वाले ने टक्कर मार दी सर।
डंपर ट्रक था?
है ट्रैक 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 डंपर।
ट्रक था ट्रक। अच्छा, कित, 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 कितने लोग घायल हुए इसमें?
हम अभी बता रहे हैं पांच लोग खत्म हो चुके हैं, एक घायल बता रहे हैं, दो घायल बता रहे हैं सर।
दो घायल है,
एक एक रिश्तेदार है, मतलब तीन घायल है।
तीन घायल है सर।
तीन घायल है, सात आठ लोग हैं,
हाँ नहीं, हाँ आठ लोग हैं सर।
जिनमें पांच की मौत हुई है। और
पांच की मौत हुई, तीन घायल हैं अभी सर।
अब आपके परिजन वगैरह सब उनके आगे नहीं आए अभी?
अभी आगे सर वो आ रहे हैं सर रास्ते में।
आगरा जोन के ए डी जी राजीव कृष्ण ने बताया कि घटना के बाद ड्राइवर डंपर लेकर भाग निकला। बयालीस लोगों का जत्था एक साथ गंगाजल लेकर जा रहा था। हादसे में जबर सिंह, रणवीर सिंह, मनोज पाल सिंह, रमेश पाल, नरेश पाल और विकास की मौत हुई है। हाथरस डी एम रमेश रंजन ने सभी मृतक कांवड़ियों के परिजनों को एक एक लाख रुपए की मदद की घोषणा की है।
ये ग्वालियर का एक जत्था कांवड़ियों का हरिद्वार से ग्वालियर वापस जा रहे थे अपना कांवड़ में जल लेकर के। आज रात को करीब दो सवा दो बजे के आसपास सादाबाद थाना क्षेत्र पड़ता है जनपद हाथरस में, यहाँ पर एक दुखद हादसा हुआ है। इसमें पीछे से एक डंपर ने इनको एक्सीडेंट किया है, जिसमें अभी तक की जो जानकारी प्राप्त हुई है उसमें जो सात कांवड़िए चल रहे थे वो घायल थे, उनको चोट लगी। इसमें अभी तक की प्राप्त जानकारी में पांच कंफर्म्ड कैजुअलिटी हैं, एक और की स्थिति क्रिटिकल है। जो बाकी उनके साथी कांवड़िए हैं वो यहीं पर हैं, उनसे काफ़ी चर्चा बात हुई है और अभी बाकी जो कार्रवाइयाँ हैं, विधिक कार्रवाइयाँ हैं, वो सब की जा रही हैं।
वहीं हाथरस के एस पी विकास कुमार वैद्य ने बताया कि हादसा सादाबाद ग्वालियर रूट पर हुआ। ये रूट कांवड़ यात्रा का पारंपरिक रूट नहीं है, इस कारण इस रूट पर कांवड़ियों के लिए ट्रैफिक बंद नहीं किया जाता। पारंपरिक रूट पर कांवड़ियों को सुरक्षित रास्ता देने के लिए ट्रैफिक बंद किया जाता है। ग्वालियर के उटीला थाना प्रभारी अवधेश ने बताया कि मृतकों के परिवार को घटना की जानकारी दे दी गई है। ग्वालियर से उटीला पच्चीस से तीस किलोमीटर दूर है। वहीं इस हादसे पर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने छह कांवड़ियों की मौत पर दुख जताया है। उन्होंने दिवंगतों की आत्मा की शांति की कामना करते हुए मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। जिला प्रशासन के अधिकारियों को घायल का बेहतर इलाज कराने के निर्देश दिए गए। Punjab Kesari टीवी के लिए हाथरस से सूरज मौर्य की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।